और एक बात है कि आजकल जो सोसाइटी में देखा जाए सेल्फ सेंट्रिक हम बनते जा रहे हैं कि हमारा पड़ोसी का नाम भी हमें पता नहीं चलता, हम अपना अपना घर, अपने फैमिली, अपने बच्चों, अपना कार, अपना बंगला, इसमें डूबे रहते हैं। सोसाइटी के पर हमारा कंट्रीब्यूशन क्या, किसका किसको हेल्प करना चाहिए, काफ़ी लोग हैं लेकिन हम पड़ोसी का नाम भी नहीं जानते, हेल्प करना तो दूर की बात है। ये एक ट्रेंड काफ़ी बढ़ रहा है।
इसका मूल कारण बना हम अपनी संस्कृति से दूर होते जा रहे हैं।
जी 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 जी।
भारतीय संस्कृति जैसी दुनिया में कहीं ऐसी संस्कृति नहीं है।
नहीं है,
पूरी दुनिया में आज भी भारत की ओर इस आशा से देखा जाता है कि वहां से कोई शांति, कोई आनंद का रास्ता मिलेगा।
शांति है। जी जी जी
और हम भारतीय लोग ही अपनी संस्कृति को छोड़ के और पाश्चात्य संस्कृति की ओर जा रहे हैं, उसका नतीजा ये हो रहा है।
जी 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 जी
अब यहाँ भारतीय संस्कृति का अर्थ ये है कि जो परिवार की संस्कृति है वो एक अंग है अपनी संस्कृति का।
जी
मैंने अभी भी कहा ना कि रिश्तों में जीना भूल गए, परिवार में रहना नहीं चाहते, अलग अलगाव की जो ये मेंटेलिटी बनती जा रही है ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है।
करेक्ट,
और इसको हटाने का सबसे ज़्यादा सरल उपाय है परिवार।
जी
जितने ज़्यादा परिवार के साथ रहेंगे, इसके लिए ज़रूरी है परिवार की एकता, परिवार में प्रेम, परिवार में सहिष्णुता का विकास, परिवार में अनुशासन का विकास। अगर अनुशासन है तो हम अपनी संस्कृति से दूर कभी नहीं जा सकते।
करेक्ट,
अनुशासनहीनता इतनी बढ़ गई, माँ की बात बेटा सुनना नहीं चाहता, पिता की बात बेटी मानना नहीं चाहती, दादा दादी के पास बैठना नहीं चाहते, नाना नानी को पसंद ही नहीं करते।
नहीं
जब ऐसी स्थितियां बनती है तो आदमी स्वार्थ की ओर ज्यादा हो जाता है।
यस
इतना स्वार्थ कि एक कहावत है कि हम पिए हमारा बेल पिया, बस दूसरों से कोई मतलब नहीं।
जी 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 दो जो कोई मतलब नहीं है।
और हमारी संस्कृति है वसुधैव कुटुंबकम।
हाँ, कुटुंब
क्या गजब की संस्कृति हमारे भारतीय ऋषि मुनियों ने मानव जाति को जो अवदान दिया, उसका फायदा उठाना चाहिए, उसका लाभ उठाना चाहिए। और दूसरा कारण है अज्ञानता, कि हम ज्ञानी बनना नहीं चाहते।
यस यस ज्ञान नहीं
डिग्रियां कितनी हासिल करेंगे, और इन ज्यादा बौद्धिक विकास की वजह से इमोशनल डेवलपमेंट कम हो गया, भावनात्मक विकास कम हो गया। क्यों? कि हम संस्कृति से हटेंगे तो संस्कृति से हटेंगे तो संस्कारों से हटेंगे।
हम्म हम्म, भौतिकत की ओर चले जा रहे हैं।
हाँ, और जब संस्कार ही अच्छे नहीं होंगे तो फिर बस वही है, मुझे ये बनना है, मुझे पैसा कमाना है, इसके अलावा कुछ नहीं।
कमाना है।
मुझे अच्छा इंसान बनना है, ये सोच विकसित करनी चाहिए।
यस यस यस।
इसके लिए ज्ञान जरूरी है और जब तक आध्यात्मिक ज्ञान की ओर नहीं जाएंगे किसी समस्या का कोई समाधान नहीं है। आध्यात्मिक ज्ञान में वो समाधान है कि मुश्किल से मुश्किल कठिनाई हो उसका भी सरल समाधान है।
इंसान अपने आप से कभी कभी क्वेश्चन करता है कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ, आऊँगा और चला जाऊँगा, हुआ मैं मैं क्यों आया हूँ इस पृथ्वी पे, मेरा क्या रोल है, ये ये मन भी कभी कभी आता है। इसका क्या जवाब है?
मैं कौन हूं, मैं कहां से आया हूं और मैं कहां जाऊंगा,
जी। जी। जाऊंगा। जी।
ये सबके मन में आना चाहिए।
जी।
जब हम अध्यात्म का ज्ञान लेना शुरू करेंगे तो जब पाप का भय आएगा तो आदमी जल्दी से पाप कर्म की ओर नहीं जाएगा।
आप नहीं करें
तो जैसे ही पाप कर्मों से हटेगा तो चेतना जगेगी, तो क्या होगा?
जगेगी।
करुणा आएगी, दया आएगी।
यस।
तो जब करुणा और दया अगर इंसान में आ गई तो फिर वो गलत काम से बच जाएगा।
दया आएगी।
फिर उसके कर्म अच्छे होंगे, अच्छा रास्ता लेगा, अच्छी संगत करेगा और फिर उसे ये भय खत्म हो जाएगा कि मैं मरने के बाद पता नहीं जानवर बनूंगा, नरक में जाऊंगा, क्या होगा। वो इस खुशी में आ जाएगा कि मैं अच्छे कर्म कर रहा हूं, मैं अच्छा जीवन जी रहा हूं, तो अगर अगला जीवन है तो वो भी मेरा अच्छा होगा, मुझे कोई भय नहीं है, वो भय मुक्त हो जाएगा।
अच्छा होगा।